हेलो दोस्तों, welcome to my channel. तो दोस्तों देख सकते हैं आज मेरे पास एक ईयरबड्स है और ये जो है ये बिल्कुल ख़राब है। तो बेसिकली जो है ईयरबड्स में जो प्रॉब्लम होता है या ईयरपॉड्स में जो प्रॉब्लम होता है वो प्रॉब्लम है बैटरी का। उसके बाद जो आता है वो है रिजर्व बैटरी का और यहाँ पे स्पीकर का। तो आज मैं यहाँ पे दिखाऊंगा कि आपका जो ईयरबड्स है उसमें क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है, जो जो प्रॉब्लम होता है उसको कैसे आपको रिकवरी करना है, मतलब आपको कैसे रिपेयर करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका ईयरबड्स का कंडीशन जो है बहुत ही ख़राब है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे टेप लगाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका मैग्नेटिक जो ऑप्शन था, मतलब यहाँ पे जो मैग्नेट लगा हुआ था वो काम नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इसे भी हम ठीक करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं दो ईयरबड्स का पीस होता है, बेसिकली सभी में दो ही होता है। तो यहाँ पे ये काम नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे एलईडी भी नहीं जल रहा है। तो इसमें एलईडी भी जलता है, यहाँ पे देख सकते हैं छोटा छोटा दो छेद है, इसमें एलईडी भी जलता है, ठीक है। और यहाँ पे आपका एक रीसेट स्विच मिल जाता है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पे आपका एक रीसेट स्विच मिल जाता है। तो ये जो ईयरबड्स है इसमें हम बैटरी को चेक करेंगे, इसके अंदर का रिजर्वर बैटरी को चेक करेंगे, स्पीकर को चेक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे पहले हम यहाँ पे दोनों जो बड्स है उसे निकाल लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे अंदर का जो बैटरी है रिजर्वर बैटरी उसे चेक करेंगे। बेसिकली जो है रिजर्वर बैटरी ख़राब होने से आपका ये जो देख सकते हैं बड्स है ये चार्ज नहीं होता। तो सिंपल से आपको यहाँ पे एक इस तरह का जो है छोटा सा स्क्रू ड्राइवर लेना होगा। बिना स्क्रू ड्राइवर के आप इसे जो है ओपन नहीं कर सकते। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्क्रू ड्राइवर अंदर डालना है, डालने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा प्रेशर देना है, ठीक है। प्रेशर देने से क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे प्रेशर देने पर आपका यहाँ पे जो लॉक होता है वो खुल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे इसका लॉक जो है खुल गया है। डरिए मत, यहाँ पे डेंट पड़ने से कुछ नहीं होगा। आप अगर इस तरह से यहाँ पे थोड़ा सा प्रेस कर दोगे तो ये फिर से पहले जैसा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से ही ओपे आपको जो है ओपन करना है, क्योंकि यहाँ पे गोंद रहता है जिससे जो है ये बहुत टाइट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये थोड़ा सा जो है ओपन हो चुका है। तो आपको यहाँ पे बाकी का जो साइड है इसे धीरे धीरे ओपन करना है। दोस्तों यहाँ पे हमारा जो ईयरबड्स है वो लगभग जो है ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर का जो ढक्कन है वो निकल गया है। अभी जो है धीरे से आपको निकालना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे ईयरबड्स का जो नीचे का सर्किट है वो बिल्कुल निकल चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा चार्जिंग का सेक्शन है, यहाँ पे एक चार्जिंग का आईसी है और यहाँ पे है हमारा जो है कन्वर्टर। यहाँ पे जो आपका 3.7 वोल्ट है वो इस कॉयल की मदद से और ये सर्किट की मदद से जो है वो 5 वोल्ट में कन्वर्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे 5 वोल्ट में कन्वर्ट होता है। तो इसमें मेन प्रॉब्लम जो है वो हम देखेंगे कि यहाँ पे बैटरी ठीक है कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे पहले हम बैटरी को चेक करेंगे। तो सिंपल से आपको यहाँ पे बैटरी को चेक करना है। तो मल्टीमीटर को जो है मैं यहाँ पे डीसी मोड पे रखूँगा। डीसी मोड पे रखने के बाद यहाँ पे जो बैटरी होता है ये बैटरी को आपको थोड़ा सा जो है अलग कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं धीरे से बैटरी को अलग करूँगा। तो यहाँ पे दोस्तों एक प्रॉब्लम और भी है कि यहाँ पे इसका जो मैग्नेटिक वाला सेंसर है, मतलब मैग्नेटिक जो है वो काम नहीं कर रहा था, क्योंकि यहाँ पे इसका मैग्नेट नहीं है। देखिए यहाँ पे इसका मैग्नेट जो है वो अपनी जगह पे नहीं है। तो हम यहाँ पे इसका बैटरी को जो है थोड़ा सा हटाते हैं। तो देखिए यहाँ पे बैटरी को हटाने पर यहाँ पे मैग्नेट जो है वो अंदर है। देखिए यहाँ पे मैग्नेट आ चुका है, ठीक है। तो मैग्नेट जो है वो कहाँ पर होना चाहिए, वो यहाँ पर होना चाहिए था।
ठीक है। तो वो यहाँ पर होना चाहिए था, लेकिन ये जो मैग्नेट है ये यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। ये इस तरह से यहाँ पे अच्छे से फिक्स नहीं हुआ है, तो इसे भी हम फिक्स करेंगे तो आपका ऊपर का जो ढक्कन है वो ठीक हो जाएगा। मैग्नेट अंदर से कहीं नहीं गुम जाता, वो अंदर ही रहता है, क्योंकि यहाँ पे और दो मैग्नेट होता है, देख सकते हैं पावरफुल दो मैग्नेट होता है जो बड्स को जो है यहाँ पे यहाँ पे इस तरह से जो है माउंट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे पहले हम बैटरी को चेक करेंगे, मैग्नेट जो है वो ठीक ठाक है। बैटरी का जो लिमिटेड वोल्टेज है वो है 3.7 वोल्ट या उससे ज़्यादा हो सकता है, या 3.5 वोल्ट होगा। तो यहाँ पे बैटरी का जो वोल्टेज है उसे हम चेक करेंगे। तो यहाँ पे बैटरी को पहले चेक करते हैं। तो यहाँ पे बैटरी में देखिए जो है हमारा वोल्टेज जो है बिल्कुल ज़ीरो है, ठीक है। तो यहाँ पे 6.9 वोल्टेज यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा बैटरी जो है वो ख़राब है। अब बैटरी जो ख़राब है वो आप एक और चीज़ से जो है पहचान सकते हैं। तो देखिए बैटरी जो है वो फूल गया है, ठीक है। तो बैटरी जो है वो फूल गया है, यहाँ पे देख सकते हैं बैटरी जो है वो फूल गया है, जिसकी वजह से जो है बैटरी काम नहीं कर रहा है और आपका ये डिवाइस जो है चार्ज स्टोर नहीं कर पाता। देख सकते हैं यहाँ पे बैटरी जो है वो फूल गया है एकदम से, जो है बहुत सा बहुत ही यहाँ पे देखिए ख़राब हो चुका है। यहाँ पे इसका इसके अंदर जो है हवा भर गया है, जिससे ये बैटरी बिल्कुल ख़राब हो चुका है। तो यहाँ पे आपको बैटरी का जो कनेक्शन है पहले यहाँ पे डिस्कनेक्ट करना होगा, ठीक है। बैटरी का कनेक्शन डिस्कनेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे नया बैटरी लगाना है और उसके बाद यहाँ पे देखना है कि चार्जिंग का जो दो पिन है, मतलब यहाँ पे हमारा बर्ड्स जो चार्जिंग होता है उसका दो पिन में फाइव वोल्ट आ रहा है कि नहीं, ठीक है। फाइव वोल्ट अगर आ जाएगा तो आपका ये बैटरी चेंज करने से ठीक हो जाएगा। उसके बाद हम देखेंगे इसके अंदर का बैटरी का जो पावर, उसमें भी आपका 3.7 वोल्ट या 3.5 वोल्ट होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे पहले बैटरी चेंज करते हैं। चेंज करने के बाद देखेंगे कि ये बड्स चार्ज होता है कि नहीं। तो चलिए पहले यहाँ पे बैटरी को जो है डिस्कनेक्ट कर लेते हैं। यहाँ से आपको ये दोनों बैटरी का जो पॉइंट है देख सकते हैं, रेड और ब्लैक कलर का वायर होता है या ब्लू कलर का वायर जो होता है उसे आपको पहले जो है चेंज करना होगा, ठीक है। नहीं तो आपका ये बैटरी जो है चार्ज नहीं होगा और काम भी नहीं करेगा। तो यहाँ पे दोनों बैटरी जो है मैं यहाँ पे चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोनों बैटरी को मैंने पहले डिसोल्डर कर दिया, ठीक है। तो इसके बदले मैं यहाँ पे जो बैटरी यूज़ करूँगा वो है ये वाला बैटरी। देख सकते हैं दोनों सेम बैटरी है, लेकिन यहाँ पे देखिए दोनों में डिफरेंस क्या है। ये फूल गया है, ये कुछ दिन में जो है फटने वाला था और इसमें जो है बीएमएस नहीं होता है बेसिकली, और ये ओवर चार्जिंग की मदद से जो है ये फूल जाता है, ठीक है। और ये देख सकते हैं ये एक नया बैटरी है और इसका साइज़ देख सकते हैं बहुत ही पतला है। साइज़ जो है वो सेम है, सेम टू सेम है। ये साढ़े तीन सौ एम एच का बैटरी है और इसका क्वालिटी जो है बेटर है। और यहाँ पे जो है आप एक यहाँ पे बी एम एस चाहे तो लगा सकते हैं। बी एम एस लगाने से क्या होता है, आपका बैटरी का जो मैनेजमेंट होता है वो अच्छा हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे ब्लैक वाला वायर के साथ पहले आपको कनेक्शन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं ब्लैक वाला जो वायर है उसके साथ मैंने कनेक्शन जोड़ दिया है, देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्शन मैंने जोड़ दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे रेड वाला जो वायर है उसे जोड़ना है। रेड वाला वायर जोड़ते ही जो है आपका कनेक्शन कम सर्किट जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं एलईडी भी हमारा जलने लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्रॉब्लम जो हमारा मेन था वो है यहाँ पे देख सकते हैं हमारा एलईडी जो है वो जल रहा है, यहाँ पे हमारा एलईडी जो है वो जल रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे हम चार्जिंग पे लगाएंगे इसको, चार्जिंग पे लगाते हुए ही हम जानेंगे कि यहाँ पे एलईडी जल रहा है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पे एलईडी जो है हमारा जल रहा है, मतलब हमारा ये जो चार्जर है ये काम कर रहा है, मतलब इसका अंदर का जो चार्जर है देखिए एक साइड में चार्ज हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे इसे उठाते हैं और यहाँ पे बिठाते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक साइड चार्ज हो रहा है, तो दूसरा साइड में भी बिठाएंगे तो दूसरा साइड भी चार्ज होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दूसरा साइड जो है वो चार्ज नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पे जो है प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहाँ पे अच्छे से हम चेक करेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो पहले आपको यहाँ पे दो कनेक्टर देखना है, यहाँ पे दो कनेक्टर होता है, दो कनेक्टर में जो है आपका कार्बन जम जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अच्छे से दो कनेक्टर जो है आपको साफ़ कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दो कनेक्टर अच्छे से साफ़ कर लिया है। जितना भी ईयरबड्स है उसमें कनेक्टर अगर ख़राब होगा, मतलब आपका कनेक्टर ख़राब होगा तो चार्ज नहीं होगा, या कनेक्टर में अगर कार्बन जम जाएगा तो भी ख़राब हो सकता है। तो देखिए यहाँ पे हमारा बैटरी इसमें फुल चार्ज था तो ये चार्ज हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे इसे ऑन ऑफ करना बहुत ही ईजी है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो है अंदर देखना है, अंदर जो दो पिन होता है उसके उसको जो है साफ़ करना है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों पिन जो है इसके अंदर होता है, इसे आपको साफ़ करना है। तो आप चाहे तो ईयरबड से साफ़ कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे जो है दूसरा वाला कनेक्टर लगाना है। तो देखिए यहाँ पे दोनों में ही जो है एलईडी जल रहा है, ठीक है। तो देख सकते हैं दोस्तों इतना सा प्रॉब्लम से जो है आपका ईयरबड्स जो है नहीं चल रहा था। तो यहाँ पे देखिए दोनों में ही चार्ज हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे ये वाला उठाया तो ये वाला अभी बंद हो गया, तो यहाँ पे इसे चार्ज होने देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये चार्ज हो रहा है। तो देखिए ब्लू वाला जो है ये फुल चार्ज है अभी, ठीक है। तो ब्लू वाला जो है वो फुल चार्ज है। तो इसमें ही जो है मेन प्रॉब्लम होता है। तो देखिए यहाँ पे दोनों बड्स चार्ज हो रहा है और यहाँ पे हमारा बैटरी जो जो है अच्छे से वर्क कर रहा है। अगर मान लीजिए आपका यहाँ पे ये दोनों दोनों जो बड्स होता है दोनों बड्स में भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहाँ पर भी आपका बैटरी लगा हुआ होता है, तो इसे भी चेंज करना होता है दोस्तों। इसमें भी आपका बैटरी लगा हुआ होता है, देख सकते हैं यहाँ पे आपका एक छोटा सा बैटरी होता है, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपका एक छोटा सा बैटरी होता है, इसे भी चेंज करना होता है। ये तीस एम एच का बैटरी होता है और यहाँ पे देख सकते हैं ये छोटा वाला बैटरी, ठीक है। ये छोटा वाला बैटरी से जो है आपका ये बड़ा वाला बैटरी से ये छोटा वाला बैटरी चार्ज होता है, जिसकी मदद से आपका ये ईयरबड्स जो है लगभग एक घंटे, डेढ़ घंटे या आधा घंटा चलता है, ठीक है। बैटरी जितना अच्छा होगा आपका इसका बैकअप भी उतना अच्छा होगा। अगर इसका तीस अगर इसका तीन सौ एम एच का बैटरी होगा तो ये बहुत बार ये चार्ज कर सकता है। मान लीजिए इसका बैटरी ख़राब हो गया तो इसे चेंज कैसे करना है और बैटरी कहाँ पर मिलेगा आपको? बैटरी जो है बेसिकली चांदनी मार्केट में मिलेगा। इस तरह से पैकेट में इसका बैटरी आता है, देख सकते हैं यहाँ पे एक एक पैकेट में एक एक बैटरी है। इसका जो प्राइस है ये जो है हंड्रेड रुपीज़ पीस के हिसाब से है और ये यहाँ पर इससे कम क्वालिटी वाला बैटरी भी आपको मिल जाता है। और ये वाला जो बैटरी देख सकते हैं, ये वाला बैटरी के प्राइस प्राइस जो है वो टू फिफ्टी है, ठीक है, दो सौ पचास रुपये है। और इसका जो प्राइस है वो हंड्रेड रुपीज़ पर पीस के हिसाब से है। देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार, चार बैटरी है, ठीक है। तो ये पूरा जो है सील पैक है, इस तरह से जो है इसका बैटरी आपको मिलता है, ठीक है। तो ये बैटरी अगर ख़राब होगा तो भी आपका ये बड्स नहीं काम करेगा। हमेशा जो है ये सिर्फ जो है ये रिजर्वर बैटरी ख़राब नहीं होता, मतलब ये वाला बैटरी ही ख़राब नहीं होता, कभी-कभी ये वाला बैटरी भी ख़राब होता है।
तो अगर दूसरा अगर कोई प्रॉब्लम है आपका ईयरबड्स में तो मेरा और भी video है, उसे आप जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोनों बड्स जो है अभी हमारा चार्ज हो रहा है अच्छे से। तो दोस्तों अगर ये video आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।